श्री सतगुरु महाराज की जय। श्री बाबा दयाराम साहिब आपकी सदा ही जय। श्री महाराज ज्वारदास साहिब आपकी सदा ही जय। श्री वंदो सती गुरु चरण को करूं सो प्रेम प्रणाम। आशो भरण मंगल करन श्री देव चंद्र जी नाम। श्री प्राणनाथ निज मूल पति श्री मेहराज सुना। तेज कुंवर श्यामा जुगल को पल पल करूं प्रणाम, पल पल करूं प्रणाम। श्री प्राणीनाथ तुम सत्य हो, तुमसे चलत जहाज। मैं आधीन करनी नहीं, बाहें ग्रहे की लाज। ज्यारे धनी धनवट करें, त्यारे वल बैरी ना हरे। वली गया काम सराड़े चढ़े, मन चितव्या कारज सरे, मन चितव्या कारज सरे। बोलिए श्री प्राणनाथ प्यारे की जय। श्री सतगुरु महाराज की जय। परम श्रद्धेय आत्म संबंधी धाम धनी की अत्यंत लाडले एवं प्यारे सुंदर साथ जी, इधर जूम पे सुन रहे सुंदर साथ, इधर फेसबुक पे सुन रहे सुंदर साथ, समस्त सुंदर साथ के हृदय में विराजमान श्री राज श्यामा जी के श्री चरणों में मेरा कोटान कोट बेर प्रणाम। प्रणाम जी। आइए लाडले सुंदर साथ जी, हम अपनी सुरता को श्री पांच पद्मावतीपुरी धाम में लेके चलते हैं। श्री बंगला जी दरबार में आसन ग्रहण करते हुए और इस वाणी चर्चा का रसपान करेंगे। आइए धनी जी के चरणों में अर्जी करें, प्रार्थना करें।
अरज करती है दुल्हन पकड़ कर धनी के चरण, अरज करती है दुल्हन पकड़ कर धनी के चरण, सुन लो मेहर बा, सुन लो मेहर बा, खुद को भूली है जो रूह उसका है बस तू ही तू, तुझ पे रू कुर्बान, तुझ पे रू कुर्बान। अरज करती है दुल्हन पकड़ कर धनी के चरण, सुन लो मेहर बा, सुन लो मेहर बा। सारे अंगों से धनी आपकी सेवा करूं, सारे अंगों से धनी आपकी सेवा करूं, आप दुल्हा मैं दुल्हन वचन दृढ़ कर के कहूँ, आप दुल्हा मैं दुल्हन वचन दृढ़ कर के कहूँ, रबद को करके दफन छोड़ कर झूठा ये तन, अंग लगे अंगना, अंग लगे अंगना। अरज करती है दुल्हन पकड़ कर धनी के चरण, सुन लो मेहर बा, सुन लो मेहर बा। खुद को भूली है जो रूह उसका है बस तू ही तू, तुझ पे रू कुर्बान, तुझ पे रू कुर्बान। अरज करती है दुल्हन पकड़ कर धनी के चरण, सुन लो मैं हर बार, सुन लो मैं हर बार। मेहर के सागर धनी, मैं लहर हूँ आपकी। मेहर के सागर धनी, मैं लहर हूँ आपकी। इश्क देखा आपका, जानी साहिबी आपकी। अब तो है बस ये लगन, देखूँ अपना मूल तन। अब तो है बस ये लगन, देखूँ अपना मूल तन। है बका में जहाँ, है बका में जहाँ। अरज करती है दुल्हन पकड़ कर धनी के चरण, सुन लो मेहर बा, सुन लो मेहर बा। खुद को भूली है जो रूह उसका है बस तू ही तू, तुझ पे रू कुर्बान, तुझ पे रू कुर्बान। बोलिए श्री प्राणनाथ प्यारे की जय, श्री सतगुरु महाराज की जय। समस्त सुंदर साथ उपस्थित हो रहे हैं अनीता जी प्रणामी मानसरोवर जयपुर से, आशा जी मदान दिल्ली से, हमारे श्री राकेश जी अरुणा जी प्रणामी अनूपगढ़ से, संतोष जी प्रणामी जयपुर से, कालिंदी जी जयपुर से, अनीता जी, राज जी, जस भाई और माँ जी सभी यूएस से सुंदर साथ उपस्थित होके और इस वाणी चर्चा का रसपान कर रहे हैं। इधर जूम पे भी समस्त सुंदर साथ उपस्थित हो चुके हैं। आइए लाडले सुंदर साथ जी, धामधनी की चर्चा प्रकाश हिंदी ग्रंथ में कल हम सुन रहे थे।
अब देखियो जीव जोर हमारा, पियो पकड़ देवे एकांत, पूरा पास देऊं रंग लाखी, सो क्यों ना उचटे भांत, सो क्यों ना उचटे भांत। बोलिए श्री प्राणनाथ प्यारे की जय। ममता तू भई माया की। धामधनी के अत्यंत लाडले एवं प्यारे सुंदर साथ जी, महान बुद्धि के सागर आप महामती स्वामी श्री प्राणनाथ जी, अक्षरातीत धाम दुल्हा श्री इंद्रावती जी के हृदय स्थल में विराजमान होकर एक एक गुण को मोड़ रही हैं धनी जी के चरणों में और हमें सिखा रही हैं, शिक्षा दे रही हैं कि सुंदर साथ जी, इन गुणों को जब हम फटकारेंगे, हम खुद इनको लताड़ेंगे, हम हमारी आत्मा खुद इनकी खंडनी जब करेगी, हमारी आत्मा खंडनी तब करेगी ना, हमारा जीव जब जागृत होगा, जब खुद ही जीव आत्मा सो रही होगी तो इन गुणों की खंडनी कैसे करेगी। ठीक है सुंदर साथ जी, जब तक जीव आत्मा नहीं जागृत होती तब तक ये हमारे गुण माया की तरफ लग रहे हैं या धनी जी की तरफ लग रहे हैं, हमें कुछ पता ही नहीं लगता। ये तो धामधनी श्री इंद्रावती जी के हृदय स्थल के अंदर साक्षात विराजमान है और जिनकी आत्मा को धामधनी ने जागृत करके और अर्श दिल करके हृदय में आके बैठ गए, तो ये सारे गुणों को पहले खंडनी करी श्री इंद्रावती जी की आत्म ने, फिर इन सब गुणों को बुलवाया, क्योंकि धामधनी सिरजी साहेब जी ने तो लाडले सुंदर साथ जी इस संसार के अंदर जब वे वाणी का अवतरण हुआ तो वाणी के अवतरण के द्वारा उन्होंने तो देही को अलग बुला दिया और जीव को अलग खड़ा कर दिया। आप देखिए किरंतन के प्रकरण में सुंदर साथ जी जीव और देही का प्रकरण किस प्रकार से देही अलग खड़ी हो जाती है, जीव अलग खड़ा हो जाता है। उनको भी बुला दिया, कहा कि रे जीव जी तुम्हें लागी दाज मुझ बिछड़ते, पर मैं खाक हुई तुम बिन, तुम मोई सो न्यारे भये, मोय राखी नहीं किन खिन। श्री जी साहेब जी ने जीव में से, देही में से जीव को निकाल के और फिर देही से बात करवाई। तो धामधनी तो एक एक अंग को बुला रहे हैं, ऐसे एक एक अंग को मोड़ रहे हैं।
कि किस प्रकार से हम इन्हीं गुणों को धनी के चरणों में लगा देंगे तो ये गुण हमें धन्य धन्य कर देंगे। अगर ये माया के अंदर लगे रहे तो ये अवगुण बन जाएँगे। धनी से प्यार करेंगे तो ये गुण बन गए, माया से प्यार करेंगे तो ये अवगुण बन गए। अब सीधा सा हिसाब है कि श्री इंद्रावती जी कहती हैं कि अपने सारे गुणों को धाम धनी जी के श्री चरणों में समर्पित कर दीजिए सुंदर साथ जी। तो जब हमारा समर्पण हो जाएगा धनी जी के चरणों में, तो लाडले सुंदर साथ जी, धनी का साक्षात्कार भी यहीं बैठे बैठे हमें हो सकता है। साक्षात धनी का दीदार भी हम यहीं बैठे बैठे कर सकते हैं। और श्री इंद्रावती जी की आत्मा ने तो हमें सहजता से सिखा दिया कि करना क्या है, इधर से मोड़ के धनी के चरणों में तो लगाना है। जो हम माया के अंदर मोह कर रहे हैं उसको प्रेम में परिवर्तित करके धनी के चरणों में लग जाए। जितना प्यार लाडले सुंदर साथ जी हम अपने कुटुंब कबीले परिवार से कर रहे हैं तो ये ममता कहलाएगी, है ना। और इसी ममता को जब धनी जी के चरणों में मोड़ देंगे तो ये प्रेम का स्वरूप बन जाएगी। मोह बांधता है, ममता बांधती है और प्रेम खोलता है, ये फर्क है। जहां हमारे मोह के रिश्ते होंगे, जहां ममता होगी, तो ममता तो हमें बंधन के अंदर बांध के रखेगी और प्रेम खोल देगा। तो धामधनी से क्या किया जाता है? प्रेम किया जाता है। <clears throat> तो श्री इंद्रावती जी की आत्म फटकार रही है अब किसको? ममता तू भई माया की, हलाक किए हैरान। श्री इंद्रावती जी कहती हैं, हे पापनी चंडालनी ममता, तुझे धिक्कार है, तू तो एकमात्र माया की होकर रह गई। फिट फिट भूंडी चंडालन, तै बड़ी करी मोहे हान। ए चंडालन ममता, मुझे इस संसार में तूने बहुत ही हैरान किया है, तूने अपने ही अस्त्रों से मुझे घायल कर दिया और तूने मुझे इतनी हानि पहुंचाई है। क्योंकि हानि कब हो गई? जब हमारी ममता माया में लग गई, मोह के रिश्तों से लग गई, तो हम अपनी क्या कर रहे हैं? हानि कर रहे हैं। और यही मोह, यही प्यार, यही प्रेम, यही इश्क धनी के चरणों में लग जाए तो वो क्या बन जाएगा? तो वो हमें धन्य धन्य कर देगा, है ना? अब ममता आओ मेरे पियू में, तो को पहले दई धिक्कार। श्री इंद्रावती जी की आत्म कहती हैं, ए ममता अब आजा मेरे पास, मेरे प्रीतम के पास चलें। मैंने तेरे को पहले धिक्कार दी, है ना, लड़ा धिक्कारा, तुझे फिट फिट भुंडी चंडालन कहा है, और मैंने तुझे कहा कि तूने मुझे बड़ी हानि पहुंचाई है। अब श्री इंद्रावती जी की आत्म उसी ममता को कहती हैं, अब ममता आओ मेरे पीयू में, ए ममता आजा मेरे प्रीतम के साथ लग जा। ममता ही करनी है, प्यार ही करना है तो पिया से कर ले। तो को पहले दई धिक्कार, मैंने पहले तो तुझे धिक्कारा। अब श्री इंद्रावती जी की आत्म प्यार से बुला रही हैं ममता को, ध्यान से सुनना क्या कह रही हैं। अब संघातन हो जाओ मेरी, ए ममता तू मेरी सहेली बन जा, मेरी बेस्ट फ्रेंड बन जा, दोस्ती कर ले मेरे साथ, मेरी सहेली बन के चलेगी ना। अब संगातन हो जो मेरी, मोहे मिले पीयू सिरदार। ए ममता तू मेरी सहेली बन जा और मेरे हृदय में इस प्रकार से बैठ के ममता कर, प्यार कर अपने सतगुरु जी से, अपने धनी जी से, कि मैं धन्य धन्य हो जाऊं। अब मैं चेरी हुई तुम्हारी। अब ममता को भी बुला लिया श्री जी साहिब जी ने, श्री इंद्रावती जी की आत्म ने बुलाया कि आजा मेरे पास, आजा मेरी सहेली बन जा। तो ममता ने भी आगे से जवाब दिया कि अब तो मैं आपकी चेली बन गई हूं, दासी बन गई हूं आपकी, आपकी गुलाम बन गई हूं। अब मैं चेरी हुई तुम्हारी, ले देऊं सांची निद। मैं सतगुरु धनी जी से इतना प्यार करूंगी, ममता के अंदर अपने प्रीतम को, धनी को इस प्रकार से बांध लूंगी कि ले देऊं सांची निद। ममता कहती है आपका श्री इंद्रावती जी सच्चा खजाना है सतगुरु धनी श्री देवचंद्र जी महाराज, है ना। तो मैं सतगुरु धनी श्री देवचंद्र जी से, प्रीतम से इतना प्यार करूंगी कि मैं वो सतगुरु धाम धनी रूपी खजाना आपके हृदय में लाके दे दूंगी। क्योंकि जिससे हम ममता करेंगे, जिससे प्यार करेंगे, तो वही तो अपना बनता है ना। ये ममता कहती मैं इतनी ममता करूंगी कि मैं धाम धनी को आपके हृदय में बैठा दूंगी।
अब के ए निध क्यों ना छूटे, अब धाम धनी रूपी खजाना, जो धाम धनी खजाना लेके आए हैं, और स्वयं सतगुरु धनी श्री देवचंद्र जी महाराज आपके लिए निध है। निध मीन्स होता है खजाना, दौलत, है ना। तो कहते ये जो धाम धनी आपके लिए दौलत है, खजाना है, अब अब के ए निध क्यों ना छूटे, अब ये खजाने को, इस निध को मैं छूटने नहीं दूंगी। करो कारज तुम सिद्ध। मैं आ गई हूं, ममता कहती है मैं आ गई हूं, मैं अब प्रीतम को के साथ इतना प्यार करूंगी और मेरे प्यार की डोरी में धाम धनी को बांध के और आपके हृदय में विराजमान कर दूंगी। कितनी प्यारी बात कही ना कि अब तो मैं आपकी चेली बन के रहूंगी। किसने कहा? ममता ने। ममता ने कहा मैं आपकी चेली बन के रहूंगी। अब मैं दुनिया की तरफ पहले जो हानि पहुंचानी थी पहुंचा दी, मैं अब दुनिया की तरफ बिल्कुल नहीं लगूंगी। अब तो मैं जितना भी प्यार करूंगी धामधनी से प्यार करूंगी, और इतना प्यार करूंगी, इतना प्यार करूंगी कि मेरी प्यार की डोरी में बंध के प्रीतम को आपके हृदय में बैठा दूंगी। अब फिटकार देऊं कल्पना, उल्टे तू अकर्मन। अब कल्पना को कहा, जो हम कल्पना करते हैं किसी भी चीज की, तो सिरजी साहेब जी ने, श्री इंद्रावती जी कहती हैं, हे कल्पना, तुझे फटकारते हुए कहना पड़ रहा है कि तूने प्रीतम से उल्टी राह अपनाई, एक कर्मों की मारी हुई कल्पना तू उल्टी क्यों चली? तुझे कल्पना करनी चाहिए परम धाम की, तुझे कल्पना करनी चाहिए कि मेरे प्रीतम कितने सुंदर हैं, उनका स्वरूप कितना सुंदर है, मेरे परम धाम के 25 पक्ष कितने सुंदर हैं। पर कल्पना तू कहाँ लग गई? उल्टी तू अकर्मन, एक कल्पना तू ही उल्टी माया के अंदर लग गई, एक कल्पना तू कर्मों की मारी हुई है। फिर आए खाली करी फजीत, आत्म को अति घन, तूने मेरे मन को मात्र कल्पना से इस लोक में घुमाती रही और मेरी इतनी दुर्दशा कर दी, मेरा बुरा हाल कर दिया कल्पना तूने। मैं संसार की वस्तुओं की कल्पना करती रही, पर श्री इंद्रावती जी ने तो सुंदर साथ जी संसार की किसी वस्तु की भी कल्पना नहीं करी।
हम सुनते हैं अभी तक में कि श्री इंद्रावती जी की आत्म श्री महाराज जी बाजार में जाते हैं और अपने मन की परीक्षा लेते हैं कि बाजार में चक्कर काट के देखते हैं क्या मन मेरा किसी भी वस्तु पे जाता है, क्या किसी भी चीज की कल्पना भी करता है क्या मेरा मन। अपनी परीक्षा लेते हैं हर तरह से, तो उनका मन तो संसार के अंदर लगा ही नहीं। तो ये सारी बातें किसको कहनी है? ये सारे शब्द हमें लेनी है। हम सारा दिन कल्पना करते रहते हैं, कहाँ के लिए? संसार की कल्पना करते रहते हैं। हमें अपने अंदर वाली कल्पना को फटकारना है कि एक कल्पना तू लोक में संसार के अंदर घुमाती रहती है और संसार के अंदर घुमा घुमा के तूने मेरी क्या हालत कर दी। अब कर्मन तू हो कल्पना, कर सेवा माए विचार। हे कल्पना, अब तो प्रीतम को रिझाने के लिए सावधान हो जा। अब किसको रिझा? अब धनी को रिझा। कर सेवा माहे विचार। अरे तू केवल इस संबंध में ही विचार कर कि मेरे प्राण प्रीतम अक्षरातीत धाम धनी को मुझे कैसे रिझाना है। इसी संबंध में कल्पना करती रहे, सोच कि मैं कैसे रिझाऊं अपने प्रीतम को, अपने धनी को। मेरे प्रीतम मेरे धनी किस प्रकार से प्रसन्न होंगे, कैसे खुश होंगे, है ना। कर सेवा माहे विचार। जो जागृत आत्माएं होती है ना सुंदर साथ जी, वो कल्पना भी करती है ना, तो सोचती भी है ना, तो सोचती हैं कि मैं अपने प्रीतम को, अपने धनी को, मैं श्री गुम्मट जी में कैसे वस्त्र पहनाऊं अपने प्रीतम को, मैं बंगला जी के अंदर क्या सेवा करूं मेरे धनी जी की, है ना, किस प्रकार की सेवा मैं करूं जो मेरी सेवा स्वीकार हो, और घर में बैठे बैठे मैं कैसे भोग बनाऊं अपने प्रीतम के लिए, मैं कैसा थाल भोग बनाऊं, आज मैं थाल भोग में क्या सब्जी बनाऊं राजी महाराज के लिए, आज मैं धामधनी को कैसे वस्त्र पहनाऊं। तो कहते कल्पना ही करनी है तो धनी को रिझाने के लिए पहले से ही कल्पना करनी शुरू कर दे। और कल्पना जब हम माया की करने लग जाते हैं, संसार की करने लग जाते हैं, तो वो डुबो देती है। और जब हम धनी के लिए कोई भी कल्पना करेंगे तो कहते अब कर्मन हो तू कल्पना, कर सेवा माही विचार। धाम धनी मोहे मिले माया में, मेरे को धाम के धनी अपने सबको मिले हुए।
कैसे मिले हुए हैं? स्वरूप साहेब के रूप में। हम क्या कहते हैं? स्वरूप साहेब, साहेब का स्वरूप हमारे सभी आत्माओं के घर में साहेब जी अपने स्वरूप साहेब के रूप में विराजमान है। और ऐसे साहेब, ऐसे प्रीतम हमारे घर आंगन के अंदर आए हुए हैं, तो उनको पहचान के, जब पहचान हो जाती है ना, फिर कल्पना भी मन से होती है, तो किसके लिए होती है? फिर अपने लिए नहीं सोचते कि हमने आज सब्जी क्या बनानी है, क्या खानी है। पहले से कल्पना करते हैं धनी जी के थाल भोग में आज सब्जी क्या बनाएं, धनी जी को आज कौन से वस्त्र पहनाएं, धनी जी के लिए आज हम क्या लेके आए। तो श्री इंद्रावती जी की आत्म ने कल्पना को कहा कि एक कल्पना, धाम धनी मोहे मिले माया में, लाभ ले माए संसार। मुझे धाम के धनी इस माया के अंदर आके मिले हैं और मुझे इस माया के अंदर से लाभ लेके जाना है, क्योंकि परम धाम के अंदर तो ये सब इच्छा सो जो मंगावे, जीरे पर सखियों को सेवा भावे। परम धाम में तो श्री राज्य की जो इच्छा होती है वो वस्तु एक मिनट में प्रकट हो जाएगी। पर सखियों का मन होता है, सखियों को सेवा अच्छी लगती है, तो लड़ ले सुंदर साथ जी, परम धाम में तो सेवा करनी नहीं पड़ती, वहां तो सोचा और हाजिर हजूर हो जाता है। और यहाँ जब कल्पना करेंगे, जब सोचेंगे, फिर उस सेवा को जब करेंगे, श्री जी ने कहा सेवा तणो बीजो पदार्थ नथी, सेवा के बराबर कोई दूसरा पदार्थ नहीं है। ना कछु सेवा समान, जो दिल संकुल करे पहचान। कहते दिल से प्रसन्नचित होके जिसने सेवा कर ली ना, उसके बराबर कुछ भी नहीं है, है ना। तो श्री साहेब जी ने समझाया कि धाम धनी मोय मिले माया में, लाभ ले माए संसार। मुझे धाम के धनी इस माया के अंदर मिले हैं और संसार में बैठे बैठे मुझे लाभ लेके जाना है, क्योंकि जेवड़ो लाभ तेवड़ो जोखम। इस संसार के अंदर ब्रह्म आत्माएं आई है ना, जितना लाभ ले सकती हैं उतनी हानि भी हो सकती है अगर सेवा करेंगी। क्योंकि धनी जी ने कहा कि जेते दिन रहो तुम साथ चरणे, सुंदर साथ के बीच में जितने दिन रहने का मौका मिले है ना, उतने दिन तक हम सेवा करते रहें।
सेवा तणो बीजो पदार्थ नथी। कल्पना को समझाया और कल्पना कहती है, कहे कल्पना एक काम मेरा, करूं नए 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 अंग उत्पन्न। कल्पना ने कहा ये तो मेरा काम है, मैं तो नए नए आत्मा के अंदर उमंगे उत्पन्न करती हूँ प्रीतम को रिझाने के लिए। नई नई सेवा मेरे हृदय से प्रकट होती है कि सुंदर साथ को क्या खिलाया जाए, सुंदर साथ को कैसे रिझाया जाए, धनी को कैसे रिझाया जाए, है ना। विध विध की सेवा दिखाऊं, धनी विल सो होए धन धन। विध विध की सेवा दिखाऊं। श्री इंद्रावती जी रास ग्रंथ के अंदर फरमाती हैं, मुक्ति सेवा तूने सु कहूं। श्री इंद्रावती जी ने कहा कि मैं अपने मुंह से आपको सेवा क्या कहूं, सु मीन्स होता है क्या कहूं। मुक्ति सेवा तूने सु कहूं, जो तू अंतर आड़ो टाल। अगर तू अपनी आत्मा का पर्दा हटा देना तो अनेक विधनी सेवा तूने उपजसी तत्काल। तो एक सेवा नहीं, अगर आत्मा जागृत हो गई ना तो जागृत आत्मा सोचती है कि आज धनी को कैसे रिझाऊं और सुंदर साथ को मैं किस प्रकार से रिझाऊं, क्योंकि मेरे प्रीतम ने हुक्म किया है, सत सात सौ करो प्रीत, देखो सत घर की ए रीत। ए सुंदर साथ जी, सच्चे सुंदर साथ से प्यार करो, सत धनी सो करो सत बातें, सत दिन और सत रातें। कहते सच्चे धनी के साथ सच्ची बातें करो, आपका दिन दिन भी सच्चा हो जाएगा, आपकी रात भी सच्ची हो जाएगी। और जब हम सोचते ही राज्य के लिए रहेंगे, सेवा के लिए सोचते रहेंगे, कि प्रीतम को रिझाने के लिए सोचते रहेंगे, तो वो सोच हमारी सुंदर साथ जी बंदगी बन जाएगी, वो हमारी सेवा बन जाएगी, वो हमारी हजूर बंदगी बन जाएगी। जब हम प्रीतम के लिए कोई भी घर में भोग बनाने के लिए सोचते हैं ना कि मैं राज्य महाराज के लिए मंदिर में मठियां बना के दे आऊं, मैं पिनिया बना के दे आऊं, मैं पंजीरी बना के दे आऊं राज्य महाराज के लिए, मैं राज्य महाराज के लिए आज क्या सब्जी बना के लेके जाऊं, मैं सुंदर साथ के लिए क्या सब्जी बना के लेके जाऊं। जब रात से कल्पना करनी शुरू करी और सोचते सोचते सोए, प्रातः काल वो भोग बना लिए, वो सब्जियां बना ली और अनंत प्रकार से बड़े आनंद के साथ डिब्बों में भर के जब मंदिर में लेके गए तो हमारी कल्पना ने हमें धन्य धन्य कर दिया। क्योंकि रात को हम कल्पना करके सोते हैं कि प्रातःकाल धनी जी को क्या खिलाना है, और जब हमारी वो कल्पना की हुई बात पूरी हो जाती है तो वो हमें धन्य धन्य कर देती है। कहे कल्पना एक काम मेरा, करूं नए नए अंग उत्पन्न। कल्पना कहती ये तो मेरा काम है, मैं तो नया नया प्रेम हृदय के अंदर उत्पन्न करती हूँ, बड़ी उमंग के साथ प्रीतम को रिझाने के लिए, धाम धनी के लाडले सुंदर साथ को रिझाने के लिए मैं अनंत प्रकार से अंगों के अंदर उमंग उत्पन्न करती हूँ। विध विध की सेवा दिखाऊं। कल्पना कहती है मैं ही हूं अंदर बैठी हुई जो आपको अनेकों प्रकार की सेवा दिखाती हूँ कि परम धाम की आत्माएं ब्रह्मवाणी मंदिर में बैठकर पांच अखंड पारायण पढ़ रही हैं, तो अपने आप कल्पना कहती है कि अभी तो इतना अच्छा गाजर का किन्नू का जूस चल रहा है, तो इन आत्माओं को, ब्रह्ममुनियों को आज हम गाजर का और किन्नू का जूस पिलाते हैं। तो किसने कल्पना करी? रात को ही कल्पना करी है ना। कल्पना करी तो जूस बन के मंदिर में तैयार हो गया। हमारी कल्पना ने हमें धन्य धन्य कर दिया। सोचा कि आज सुंदर साथ को नाश्ता क्या कराएं, आज सुंदर साथ को भोजन में क्या खिलाएं। अनंत प्रकार की उमंगें जब हृदय के अंदर उठती हैं तो कल्पना कह रही है विध विध की सेवा दिखाऊं। कल्पना कहती मेरा काम है विध विध की मैं सेवा दिखाती हूँ। धनी विलसो होए धन धन। जब कल्पना से आप सेवा करने लग जाओगे तो धनी के साथ हास विलास होना शुरू हो जाएगा। जब हम सेवा करेंगे प्रेम से, क्योंकि पिया जी को इश्क ही भावे, इश्क बिना कछुए ना सुहावे। हमारे प्रीतम को, हमारे धनी को सिर्फ एक ही चीज पसंद है। वो क्या पसंद है? कि सुंदर साथ के बीच में प्रेम कितना है, सेवा के बीच में वो उस टेबल को नहीं देखते जिसपे छप्पन प्रकार के भोग रखे, कैसा रुमाल रखा है ना। उस भोग के अंदर, उस रुमाल के अंदर जो भोग रखे गए हैं, वो कितनी कल्पना करके, वो कितना सोच सोच के, वो हृदय से बन के तैयार हुए हैं। क्योंकि धनी जी को तो सिर्फ भाव स्वीकार करना है, और जब भाव अंदर आ जाता है ना सुंदर साथ जी, तब हमें वो धन्य धन्य कर देता है। बोलिए श्री प्राणनाथ प्यारे की जय। सुंदर साथ जी, हमारा समय हो चुका है, आइए हम चौपाई दोहराते हैं।
धनी विलसो होए धन धन, कहे कल्पना एक काम मेरा, करूं नए नए अंग उत्पन्न, विध विध की सेवा दिखाऊं, धनी विलसो होए धन धन, धनी विलसो होए धन धन। बोलिए श्री प्राणनाथ प्यारे की जय, श्री सतगुरु महाराज की जय। इधर जूम पे सुन रहे चर्चा, कनाडा से सुंदर साथ जी, लंदन से, अमेरिका से, फ्रांस से, है ना, अलिंद्रा से, आनंद से, और इधर भी हमारे समस्त सुंदर साथ जो फेसबुक पे लाइव चर्चा सुन रहे हैं, समस्त सुंदर साथ के हृदय में विराजमान श्री राज श्यामा जी के श्री चरणों में कोटान कोट बेर प्रणाम। कल फिर मिलते हैं राइट साढ़े आठ बजे, तब तक के लिए आज्ञा दीजिए। बोलिए श्री प्राणनाथ प्यारे की जय, श्री सतगुरु महाराज की जय, श्री श्यामा महारानी की जय। प्रणाम जी।